नमस्कार दोस्तों ASV Knowledge की एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज हमारे पास AMCA fighter jet को लेकर एक नहीं बल्कि दो बड़ी खबरें निकलकर सामने आ रही है, जिसमें से पहली खबर है AMCA के स्पेशल पर्पस व्हीकल के अंडर प्रोडक्शन को लेकर। हमारी HAL ने इस प्रोग्राम के अंडर आ रही एक काफी बड़ी समस्या को पिछले कल दूर करके AMCA के निर्माण कार्य के लिए एक नया रास्ता खोल दिया है। तो वहीं दूसरी खबर है AMCA और भारत के MRFA tender को लेकर, जिसके अंडर अब भारत 114 की संख्या में rafale नहीं बल्कि AMCA fighter jet को ही अपनी भारतीय वायुसेना को दे सकता है। और इसके पीछे की वजह जानकर आपके भी होश उड़ जाएंगे, इसलिए इस वीडियो को लाइक कर लीजिए ताकि हमें आपके लिए और भी ऐसे ही वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। तो दोस्तों, बात करें अगर पहली अपडेट की, तो पिछले साल भारत सरकार ने ये डिसाइड किया था कि हम अपने AMCA fighter jet को स्पेशल पर्पस व्हीकल स्कीम के अंडर बनाएंगे, यानी कि हमारे AMCA प्रोजेक्ट के जितने भी स्टेक्स हैं उनमें से ज़्यादातर स्टेक्स हम अपनी प्राइवेट कंपनियों में बांट देंगे, जिससे होगा ये कि हमारे AMCA की प्रोडक्शन का काम सरकारी कंपनियां नहीं बल्कि प्राइवेट कंपनीज करेगी, ताकि AMCA की प्रोडक्शन में किसी भी तरह का डिले ना हो सके, क्योंकि प्राइवेट defence कंपनीज काफ़ी ज़्यादा फास्ट और काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव तरीके से वर्क करती है और क्योंकि उनका जो पूरा काम है वो प्रॉफिट के ऊपर डिपेंड रहता है, इसलिए अगर उन्हें AMCA बनाने का काम दिया जाएगा तो वो डेडलाइन से पहले ही AMCA को बनाकर तैयार कर देगी। और हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड, जिसके हाथों में इस वक्त AMCA का जो प्रोजेक्ट है उसको केवल और केवल AMCA की प्रोडक्शन का सुपरविजन करने का काम दिया जाना था, लेकिन भारत सरकार के इस प्लान में एक काफी बड़ी समस्या आ गई थी और वो ये कि हमारी प्राइवेट कंपनियों के पास फाइटर जेट को मैन्युफैक्चर करने के लिए कोई भी प्रोडक्शन लाइन मौजूद नहीं है और तो और हमारी कंपनियों के पास अकेले प्रोडक्शन लाइन को सेटअप करने का और उसे ऑपरेट करने का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, इसलिए ज़्यादातर प्राइवेट कंपनियां इस प्रोजेक्ट से दूरी बनाने लगी थी और भारत सरकार का SPV प्लान लगभग फेल ही हो गया था। लेकिन पिछले कल हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड ने इस मामले में एक बड़ी एंट्री मार ली है और उसने प्राइवेट कंपनियों के सामने एक ऐसा प्रपोजल रखा है जिससे हमारा AMCA SPV प्लान वापस से पटरी पर आ जाएगा। दरअसल हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड के कुछ ऑफिशियल्स ने कहा है कि अगर बात प्रोडक्शन लाइन की ही है तो हमारे पास नासिक में HAL की एक एडिशनल प्रोडक्शन लाइन है, जिस लाइन का यूज हमारी प्राइवेट कंपनियां AMCA को बनाने के लिए कर सकती है। इस प्लांट में जितनी भी प्रोडक्शन बेल्ट है वो इतनी ज्यादा वर्सेटाइल है कि उनमें माइनर अपग्रेड करके उनका यूज AMCA की प्रोडक्शन के लिए किया जा सकता है और इसका खर्चा भी ज्यादा नहीं आएगा, क्योंकि AMCA की प्रोडक्शन के लिए जितनी भी टेक्नोलॉजी और मशीनरीज की जरूरत पड़ेगी वो सब HAL की इस फैसिलिटी में मिल जाएगी। और तो और हमारी प्राइवेट कंपनियों को इस प्रोडक्शन यूनिट में प्रोडक्शन लाइन को ऑपरेट करने की जो बेसिक ट्रेनिंग चाहिए वो ट्रेनिंग भी HAL प्रोवाइड करने के लिए तैयार हो गई है, जिससे प्राइवेट कंपनियों के कंधों से एक काफी बड़ा बोझ कम हो गया है और अब हमारी कंपनियां खुलकर इस प्रोजेक्ट में पार्टिसिपेट कर पाएंगी।
इतना ही नहीं, HAL का कहना है कि AMCA तैयार होने के बाद हमारी तरफ से 40 AMCA का डायरेक्ट ऑर्डर हमारी प्राइवेट कंपनियों को दिया जाएगा ताकि उनका इंटरेस्ट इस प्रोजेक्ट में बढ़ाया जा सके। चलिए दोस्तों, बात करें अगर दूसरी अपडेट की, तो आज से कुछ दिन पहले भारत सरकार ने AMCA fighter jet को लेकर अपनी तरफ से फाइनल अप्रूवल दिया था, जिसके बाद अब भारत में AMCA के prototype को लेकर काम शुरू हो गया है, जिसके बाद इस बात के पूरे पूरे चांसेस बनते हुए दिखाई दे रहे हैं कि AMCA की वजह से भारत का MRFA tender compromise हो सकता है। जी हाँ, भारत सरकार द्वारा जो भारतीय वायुसेना के लिए 114 नए फाइटर जेट खरीदे जाने थे, जिसमें सबसे ज्यादा rafale के चांसेस थे, अब उसकी जगह भारत सरकार AMCA fighter jet को अक्वायर करने पर ज्यादा जोर दे सकती है, जिसके पीछे लगभग दो थ्योरी निकलकर सामने आ रही है। पहली थ्योरी ये है कि डसॉल्ट एविएशन के पास इस वक्त rafale fighter jet के कई सारे ऑर्डर्स पेंडिंग में पड़े हैं, जो कि हमने आपको पिछली वीडियो में ही बताया है, ये ऑर्डर्स उनसे पूरे नहीं हो पा रहे और अगर ऐसे में हमने rafale खरीदे तो डसॉल्ट एविएशन कितनी भी कोशिश क्यों ना कर ले, लेकिन भारत को इनकी डिलीवरी 2030 के बाद ही मिलेगी और अगर 2030 तक हमें वेट ही करना पड़े तो तब तक तो हमारा AMCA fighter jet भी लगभग तैयार हो जाएगा। ऐसे में हम rafale का वेट क्यों करें। और दूसरी थ्योरी है कॉस्ट। दरअसल कई defence एक्सपर्ट्स का कहना है कि एक rafale भारत को लगभग 920 करोड़ का मिल रहा है, जबकि AMCA मेड इन India होने की वजह से rafale से ज्यादा महंगा नहीं होगा और भारत सरकार को एक AMCA बनाने में एक एस्टिमेट के हिसाब से लगभग 980 करोड़ रुपए का खर्च आएगा, मतलब दोनों में केवल 50 करोड़ का फर्क होगा। और ऊपर से भारत में जब AMCA की सीरियस प्रोडक्शन शुरू होगी तब इसकी कॉस्ट rafale से भी सस्ती हो जाएगी। हम मानते हैं कि rafale एक बेहतरीन फाइटर जेट है, लेकिन AMCA का मुकाबला 4.5 जनरेशन के rafale से कभी नहीं हो सकता। हमारे AMCA मार्क वन का मुकाबला एफ थर्टी फाइव से और मार्क टू का एफ ट्वेंटी टू से है। अब ऐसे में भारत सरकार 20 बिलियन डॉलर्स में 114 rafale लेने से अच्छा 114 AMCA लेना समझ रही है। हालांकि इससे हमारी वायुसेना को दिक्कत हो सकती है, क्योंकि लगातार घट रही फाइटर जेट की फ्लीट को देखते हुए हमारी वायुसेना को फाइटर जेट इमीडिएट बेसिस पर चाहिए। अब ऐसे में आपको क्या लगता है, क्या भारत सरकार को AMCA का वेट करना चाहिए या फिर कोई दूसरा फाइटर जेट ले लेना चाहिए? कमेंट करके जरूर बताना। और जाने से पहले Asv Knowledge channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।